आज आपको बताएंगे गुलाब के बारे में गुलाब में मेरे तरह कली कैसे पाए और इतना सा मोटा फ्लावर कैसे ले बहुत बड़ा यह देखिए एक प्लाइन्ट में मतलब एक डाली में चाल पाच कली क्यों कैसे ले लेंगे यह सब आपको क्या-क्या खार देना है सभी चीज आपको बताएंगे और क्या क्या करना है और कैसे करना है अभी तो ऐसे फरवरी का महीना है आप देख रहे हैं गार्डेन दोस्त आज आपको बताएंगे यह फरवरी का महीना है तो ऐसे ही यह स्प्रिंग सीजन में फ्लावर तो देना इस्टार्ट कर देता है यह देख लक्ता होती है फैसे थड़ा में ही रखे मतलब गर्मी आगत ज्यादा तो उसमें थोड़ा कम धूप कि आप सकता होती है अगर आप जमीन में लगा है तो तो कोई बात नहीं कोई महीना रहे अब जहाँ लगा देंगे वहस Toni लगया और ठंड का एरिया है उसमें रखेंगे तो और भी अच्छा होगा ठंडी के एरिया में रखना बहुत ही आवस्यक होता है ऐसे इसका प्लांट के एरिया में ही लगाना चाहिए लेकिन ऐसे गर्मी के लिया में लगाइएगा तो इसमें थोरा ज्ञादा पानी देने की वाय सकता हो गी और सबसे ज्यादा ये बात होती है जो पानी जितना ज्यादा परे पानी ते अगर बर्मिंग कंपोस्ट है तो बर्मिंग कंपोस्ट वाला पानी ते आपको इस समय 20 या 25 रुपे में छोटा छोटा प्लांट मिल जाएगा इसका गुलाब का जिसमें आप आप 10-12 रुपे में थोरा उससे बरा मिलेगा बोरी वाला वह लगा दे और उसके बाद वहीं आपको अगले साल बहुत सा प्लांट बन जाएगा तो उसी प्लांट से आप इसका प्लांट गोरो करते रहे जितना ज्यादा प्लांट आपका होगा मतलब जितना कलर का उतना ही फैदा का बात होता है ऐसे जितना कम कलर का होगा उतना ही खराब होगा ऐसे मेरे पास तो आठ नो रंका है आपके पास कितने डंका है जरूर कमेंट करके बता है इसका प्लांट में सबसे ज्यादा इतना इतना मूटा स्पाइक कैसे आता है मेरा यह देखिए यह सूखने के कगाल प्रागया था लेकिन फीर एश्पाइक देगा इसमें रेड बाला जो प्लांट बन गया इसे पहले वीडियो बनाया होने यह हाइबरिड विराइटी है हाइबरिड दिसी बाला तो 10-10-12 रूपए में देसी बाला का इससे पहले बनाया हुए है अब इसके नीचे जो क कमयनी होता है कमयनी बार असके नीचे की न supuesto स्षबब्ड मर ञारो ना किउसरे जाए मैंत में तो दूद्डिन बार दीन वहां दूदो दो दीन आप छोड़न अपने। आसे सुखने तो लbur ना data कि आतब सच्वा il होगा तो इसके हाल्दी जितना थोरा लगा दीजागा तो उस से इसका प्लान्ट में कोई यह नहीं होगा रूटिं जुखेगा ए प्लान्ट NEW यह नहीं होगा दली नहीं सुखेगा कटिंग की है उस पर टीप पर जिससे यह होगा जो वहां से फंगस नहीं लगए और प्लान्ट सुखने का खत्रा नहीं रहेगा आप कटिंग के लिए अच्छा से सार्पनेस नाइप ले और उसे उबाल दे थोड़ा पानी में या कोई भी वैसा हो आपके घर में कितना सक या कोई वैसा चीज जिससे आप उसको उपाल दे उसी में चाहे उसमें डूब आके तब कटिंग करें जिससे उसका बैक्टिया मरा रहे है नहीं तो आपको कटिंग करने में सबसे ज़्यादा यहीं दिक्कत हो जाए कटिंग कर दीजेगा और तो जाके ज्यादा दिक्कत आज इसलिए करेंगे क्योंकि नीचे से कीजेगा तो वहां से सटा हुआ रहता है नीचे जो आप नीचे ही लगाए पहली लगाने के समय गठ जोर से नीचे लगाए अतलब गठ जोर ऊपर रहे हैं जहां से दोनों जंगली और इसका रहता है हाइब्रिड का क्रोस वहां से आप नीचे उपर करके लगा वह उपर ही रहने ते लेकिन मट्टी भरते भरते उसको भी अंदर कर दें जिसे यह होगा जो आपको नीचे से जो जंगली प्लांट हो वो कभी नहीं निकलेगा और यह प्लांट आपका सर्भाइब करने लगे हैं अब इसको लिए बर्म कर पोस्ट से ज्यादादे जब बनाना खाथ हो तो परल्म पोस्ट जरूर मिला देよろしく मिलाने में यह होता ह्षा सा यह लें अभुत में प्लांट अच्छा सा गुरू कर जाता है जीतना पुरा नًए इसमें जो फटिलाजर देते radiya सब्जी का वह हमें पीछे बीडियो में बतायो हुए आप वह भीडियो देख लेख सकते हैं वह इससे पहले दो-τhh工 पहले होगा आप देख लिजे वह आप चेक करके वह भी कैसे बनाया जाता है वह देख लिजा और वह ही पानी आप रोजाना इसको डालते रहें वह पानी देजेगा तो बहुत अच्छा इसका प्लांट गुरो करेगा अगर आपके पास इनो हो घर में जो खाने वाला साल्ट होता है इनो में मात्रा रहता है सोडिय गिलास 15 दिन पर इसका और भी फ्लाबर अने लगे चारव तरह कली ही कली भर जाएगा एक में 100 कली आपका हो जाएगा तो आपको इसको लगाने में बहुत फैदा होगा और एक प्लांट में जैसे ही 100-200 कली हो जाएगा थोरा प्लांट बरा होना चाहिए एक साल बाद ही 100 कली आएंगे क्योंकि यह मेरा छोटा प्लांट है, एक साल का ही हुआ है अब तो इसलिए यह छोटा है और मिट्टी अच्छा नहीं है मित्टी में थोरा बर्मिंग क्पोस्ट कम पर नियुक्त-बै मिक्त बडिया यह क उपर्मिंग culturally नॉट नियुक्त-फ़। इक नाईपक aí कि दोर्छी साथे इसमें इसमें की नमोटा कली बंढ़ा है ऐसे ही जो प्लांटर के वूपर से कली बन रहा है वह ठीक रहता है और जो दहीं बना है जिसमें कली तो वह से हमाटा देते हैं आप इसको एक फसके सहारे खाडा करके रखें नहीं तो एक साल का प्लाट रहेगा आपको तूटने का ज्रौर ज्यादा रहता है कि इसमें जितना भी प्लाट हो को तो तो जाता से क्रॉस करवा आजाता है तो कोई काम का Quite टोटा यह काम का रहीक है 105 अब compression करके ऊसे किया रहता है उसे उप्ट कर दें जिससे मेरा देखिए फ्लाबर बाला प्लांट बन गया तो जिसके आइसे पांच पता रहता है और प्लांट कर दें अगर बारा हो गया एक डाली है तो काट के देखिए अगर अंटी बेक्टरियल बनानी की कोई आवा सकता नहीं है आप इसमें वर्मिंग कंपोश्ट तो जरूर देते रहेंगे अगर महीने में एक बाल जरूर दे दे एक मुठ्थी 100 ग्राम के करीब एक गमलाव के हिसाब से 100 ग्राम के हिसाब से आप बराबर देते रहेंगे अगर इसको अगास्त महीने में आप उसको खोद के मिट्टी को अलग कर देंगे और फिर उसके बाद अगास्त में हम वीडियो जरूर बनाएंगे तो आप देख लीजेगा अभी तो इसका फलाबर देने का समय तो पलाबर देते हैं दयेगा जितन आच्छा पलाबर दिलाने साइंगे नहीं अच्छा होगा ये प्लांट और उत्छा ही आपको इसमें खाद उत देना होगा अगर इनयन पिके देना चाहते है तो उनाइस उनाइस दे सकते हैं अगर गुलाब के खाद भी आती है जो हमने जन से मंगवाया था वो भी हमने डाला था इसके करन भी इतना बड़ा फुला बड़ा आया था बहुत सारा देसी बाला में वही डाल दिया था जिस्त के रालन उसमें एक प्लांट में सो डेर सो ख आता-ता ओ